हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से स्वागत है हमारे इस नए वीडियो के साथ। तो दोस्तों, आज का वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है जो अपने यूट्यूब चैनल का नाम नहीं रख पा रहे हैं। उनके लिए भी ज़रूरी है जो चैनल क्रिएट कर लिए हैं, यानी फ्यूचर में चैनल का नाम कितना ज़रूरी होता है। इस वीडियो में चैनल का नाम क्या रखें, क्यों रखें, कैसे रखें, इन्हीं टॉपिक को कवर करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट कर रहे हैं, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kaushal और आप देख रहे हैं monitor Kaushal, not for wait only tech. वैसे तो आप अपने चैनल का नाम कुछ भी रख सकते हैं, इससे आपके चैनल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर हम आपको कुछ जानकारी शेयर करने वाले हैं जो चैनल के नामकरण में जरूरी होता है, यानी जिससे आपका चैनल प्रोफेशनल लगने लगता है और सर्च लिस्ट में आ सकता है। अब आपको हम एक एक पॉइंट के माध्यम से समझाने की कोशिश करेंगे चैनल का नाम रखते समय आपको किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए। पॉइंट एक की बात करें तो चैनल का नाम सिंपल और स्मॉल होना चाहिए। सिंपल का मतलब यह है कि याद करने लायक हो, किसी को आप चैनल का नाम बता रहे हैं उसको याद हो सके, यानी कि डॉट, एक्सक्लेमेटरी या फिर एट द रेट चिन्हों का प्रयोग नहीं करना है। स्मॉल की बात करें तो छोटा होना चाहिए, यानी कि कई सारे शब्दों को मिलाकर अपने चैनल का नाम ना बनाएं। पॉइंट टू की बात करें तो चैनल का नाम यूनिक होना चाहिए। यूनिक से मतलब यह है खासतौर पर यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर उस नाम से कोई भी चैनल नहीं बना हो। वैसे तो इंटरनेट के किसी भी प्लेटफॉर्म पर उस नाम से कोई चीज़ ना हो तो ज़्यादा ही बेटर होगा, जिससे आपके चैनल की रैंकिंग काफ़ी बेटर होगी और लोग आपके चैनल तक आसानी से पहुंच जाएंगे। पॉइंट थ्री की बात करें तो चैनल का नाम बनाते समय आपको सार्थक शब्दों का इस्तेमाल करना है, यानी कि जिन शब्दों का आप इस्तेमाल करने वाले हैं उसका कोई अर्थ होना चाहिए, जैसे कि हमने बनाया है monitor Kaushal, जिससे लोग आपके चैनल को याद कर सकें। नेक्स्ट पॉइंट जो है हमारे तरफ से है, आप चैनल का नाम बनाते समय कोशिश कीजिए आपका पहले शब्द जो है आपके चैनल से रिलेटेड हो और दूसरा शब्द जो है आपसे रिलेटेड हो, जैसे कि हमने बनाया है monitor Kaushal. मॉनिटर शब्द ये बताता है कि इस चैनल पर किस कैटेगरी के वीडियो आ सकते हैं, दूसरा शब्द जो है हमारा नाम ही है। अब बात करते हैं इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए हमने एक नाम को फाइंड कर लिया है। कैसे पता करें इस नाम से यूट्यूब चैनल बना हुआ है कि नहीं, इसके लिए कई तरीके हैं। सबसे पहले आप यूट्यूब में जाइए, यूट्यूब के सर्च बार में देखिए, वहाँ पर इस नाम को इंटर कीजिए तो आपको पता चल जाएगा इस नाम से कोई चैनल बना हुआ है नहीं। दूसरा है आप गूगल से कर सकते हैं, यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे होंगे W W W dot YouTube dot com slash C slash monitor Kaushal. यहाँ पर आपको monitor Kaushal को हटाना है, आप जो नाम फाइंड किए हैं उस नाम को वहाँ पर रखना है। उसके बाद गूगल पर जाकर सर्च करना है। यदि आपके सर्च बार पर नॉट रिकॉर्ड फाउंड आता है तो समझिए कि आपका ये नाम बेटर है। इसी तरीके से फेसबुक में जाकर सर्च कर सकते हैं, यानी कि उस नाम को आप सर्च बार में डालेंगे, यदि कोई पेज बना होगा तो आपके सामने नज़र आएगा। इसी तरीके से इंस्टाग्राम पर चेक कर सकते हैं। यदि सभी जगह से नॉट रिकॉर्ड फाउंड आता है तो समझिए ये नाम आपके यूट्यूब चैनल के लिए बेटर होगा। और यदि सर्च करने पर कहीं पर नाम नहीं आता है और कहीं पर आता है तो आप ये पता लगाइए सबसे पहले इनको कस्टम यूआरएल मिला हुआ है कि नहीं। यदि कस्टम यूआरएल मिला हुआ है तो आप उस चैनल को मत बनाइए। मान लीजिए यदि आप कोई नाम ढूंढे हैं और उसको कस्टम यूआरएल नहीं मिला है, आप उसी नाम से चैनल बनाना चाहते हैं, तो आप पता करिए ये चैनल कितना पुराना है, उस पर रेगुलर वीडियो पढ़ रहे हैं कि नहीं। यदि चैनल काफ़ी पुराना है, रेगुलर वीडियो नहीं पढ़ रहे हैं, तो आप अपने अंदर काबिलियत देखिए, यदि कम से कम समय में आप कस्टम यूआरएल पा सकते हैं तो उसी नाम से आप चैनल बना सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यहाँ पर आपको दो वीडियो नजर आ रही होंगी, किसी एक पर क्लिक करके और अधिक जानकारी ले सकते हैं। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ इसी चैनल के माध्यम से। तब तक के लिए नमस्कार।